हेलो एवरीवन, इस वीडियो में बात करेंगे बिहार शिक्षक भर्ती में जिन्होंने एग्जाम दिया था, ऐसे अभ्यर्थी जिनका omr सीट में गलती हुई है, उससे रिलेटेड हम सभी टॉपिक पे बात करेंगे, चाहे वो आपका रोल नंबर छूटा हो या फिर क्वेश्चन बुकलेट सीरीज छूटी हो, या आपने नाम नहीं लिखा है, या आपने आ, किसी भी क्वेश्चन में ऐसे भी कमेंट आए हैं जिसमें बताया गया, पूछा जा रहा है कि क्या क्वेश्चन में गलती होने से क्या मेरा रिजल्ट रुक जाएगा, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। अगर आपका कोई क्वेश्चन गलती हो रहा है तो उससे आपका रिजल्ट रुकने वाला नहीं है। क्लियर है? ठीक है, तो ये सारी चीज़ें हैं। और उसके साथ साथ आपने देखा होगा अभी आ, कुछ लोगों की ओ एम आर ऐसी ओ एम आर सीट ऐसी जारी हुई है जिसमें उन्होंने क्वेश्चन नंबर कितने अटैम्प्ट किए हैं पता है आपने, देख ली भी लिया होगा, कई वीडियो में आ, देखा होगा, केवल 10 क्वेश्चन अटैम्प्ट किए हैं। ऐसी बहुत सी ओ एम आर सीट लगभग एक दो तो मैंने ही देखी है, अब जितनी भी हो अब पूरा तो चेक नहीं किया जा सकता, पॉसिबल नहीं है। उन्होंने पूरे ओ एम आर सीट में केवल 10 क्वेश्चन किए हैं, तो आप इसका मतलब समझ सकते हैं। अभी लास्ट में हम इसके बारे में भी डिस्कस करेंगे, लेकिन अभी हम यहाँ पे उस टॉपिक को लेके चलते हैं जिसके लिए हम यहाँ पे बात करने आए हैं। ठीक है, तो सबसे पहला पॉइंट आपको ये बता दूं, सबसे पहले मैं डिस्कस करने जा रहा हूँ कि अगर कोई लिखने वाले प्रॉब्लम हुई है किसी की, जैसे मैं हिंदी में लिख रहा हूँ अच्छे से, अगर कोई चीज़ लिखने में दिक्कत हुई है ओएमआर पे, लिखने का छूट गया है या कोई गलती हुई है, जैसे कि इस ओएमआर के पीछे साइड में कोई लिखता है उसमें कुछ छूट गया है, फिर उसके बाद किसी का सिग्नेचर छूट गया है, नाम नाम लिखना छूट गया, जैसे किसी का नाम है अमर या कुछ भी ले लीजिए, राम नाम है किसी का, ये सब लिखने से रिलेटेड जो भी कुछ छूटा है उससे बिल्कुल आप एकदम कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। पहला पॉइंट क्लियर हो गया। ठीक है, लिखने से संबंधित इस पेज पे अगर आप कुछ लिख रहे हो, आ, मतलब अब रोल नंबर में ऊपर लिखते हो वो सही लिखना, क्योंकि आप उसी के अकॉर्डिंग तो ब्लैक करोगे ना। जैसे यहाँ पे रोल नंबर वाला पार्ट है, अगर यहाँ पे जैसे जीरो है, यहाँ पे वन है, तो आप वन लिखोगे तभी तो आप यहाँ पे आ, इसकी गलती मत करिएगा, नहीं अगर ये गलत किए होंगे तो आप नीचे भी गलत कर दिए होंगे। तो जैसे अब यहाँ पे लिखने वाला पार्ट, जैसे आप ए काला करोगे तभी तो ए काला करोगे यहाँ पे, लेकिन इसमें भी अभी मैं दो पार्ट बताऊंगा, दो तरीके से आ, मतलब अगर किसी ने ये सही किया होगा, जैसे आपकी बुकलेट सीरीज ए है, किसी ने बी गलत कर दी, मतलब यहाँ पे बी लिख दिया लेकिन काला ए कर दिया, तब आपका O M R sheet match कर जाएगा, मशीन आपकी कलेक्ट कर लेगी। ध्यान से सुनिएगा जो चीज़ें बता रहा हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले पॉइंट हो गया आपका लिखने से संबंधित। अब आते हैं मतलब ओ एम आर सी, मतलब जो बबल करने हैं, तो याद रखिएगा जो सबसे पहले जब <clears throat> एडमिट कार्ड जारी हुआ था तो उसमें ये बताया गया था कि अगर आप रोल नंबर या फिर बुकलेट सीरीज दो इंपॉर्टेंट महत्वपूर्ण हिस्से हैं इसमें, तो ये भी एडमिट कार्ड में बोला गया था कि अगर आप ओ एम आर शीट में कोई भी गलती करते हो तो आपका मतलब रिजल्ट जारी नहीं किया जाएगा, ठीक है। ये मतलब पहले की बात है, ठीक है।
उसके बाद आपका रिजल्ट जारी मतलब आपका एग्जाम लिया जाता है और उसमें ढेर सारी गलतियां आती हैं। तो बीपीएससी को जब ये बच्चे मतलब जो अभ्यर्थी हैं वो लोग इसके लिए मतलब जाते हैं, तो अब बीपीएससी की तरफ से बोला गया है कि हम जैसी मतलब पहले 24 सितंबर तक रिजल्ट जारी करने के लिए बोला गया था, लेकिन अब ये डेट बढ़ा दी गई है। अब आने वाले अक्टूबर में, मतलब मान के चलिए कि पंद्रह अक्टूबर के आसपास रिजल्ट जारी होगा। इसीलिए बीपीएससी ने समय लिया था। और प्लस अंदर की बात बताऊं तो ज़्यादा इसके लिए टाइम ना देकर, मुझे तो नहीं लगता कि ये रिजल्ट ज़्यादा सही चक, सही चक्कर मतलब रिजल्ट को सही करने के लिए, यानी कि ओएमआर सीट सही करने के लिए कम, बल्कि बीएड बीटीसी का मसला गवर्नमेंट समझ रही थी, इसके लिए उन्होंने टाइम ज़्यादा लेने की कोशिश की थी, ठीक है। मतलब उस पर चर्चा ज़्यादा हो रही थी इसलिए टाइम लिया गया। ओएमआर सीट में देखिए बीपीएससी ने बोला तो है, लेकिन अब कितना सही ये तो रिजल्ट आने के बाद होता है कि क्या सही करते हैं। तो बीपीएससी ने ये बोला है कि अगर आपका जैसे ए है, बी है, सी है, डी है, क्लियर है, ध्यान से सुनिएगा, एक पॉइंट क्लियर हो गया, लिखने से संबंधित कुछ भी गलती होगी तो उससे आपका रिजल्ट जारी किया जाएगा, रोकेगा नहीं, ठीक है। दूसरा पॉइंट, अगर आपने ओएमआर सीट में कोई गलती की है, मतलब रोल नंबर वाले पार्ट में और बुकलेट सीरीज में, तो एडमिट कार्ड के अकॉर्डिंग ये बोला गया था कि अगर इनमें दो में गलती होती है तो बिल्कुल हंड्रेड परसेंट आपका रिजल्ट रुकेगा। लेकिन अब बीपीएससी ने यह भी बोल दिया है कि अगर किसी का रोल नंबर या फिर एबीसीडी बुकलेट सीरीज में भी गलती होगी तो भी हम उसको सही करेंगे। तो उसमें दिक्कत मतलब अब देखिए होता, उन्होंने क्या बोला है कि कैसे पता चलेगा कि किस, मान लीजिए किसी ने ए छोड़ दिया, ठीक है, अब बीपीएससी कैसे पता चलेगा बीपीएससी को कि मतलब आपका ए था, बी था, सी था, डी था, क्या था। तो बीपीएससी ने बोला है कि हम ए से भी चेक करेंगे, बी से भी चेक करेंगे, सी से भी चेक करेंगे, डी से भी चेक करेंगे। तो इसमें जैसे मान लीजिए मतलब एक अंदाजे से मैं ले रहा हूँ, जैसे इसमें आपके मान लीजिए पचास नंबर आए, इसमें साठ नंबर आए, एक बार सत्तर नंबर आए, एक बार अस्सी नंबर आए, ठीक है। तो इस बीपीएससी ने बोला है जिसमें सबसे ज़्यादा नंबर आपके होंगे वही मैं रिजल्ट जारी करूँगा, ये बोला है बीपीएससी ने। जिसमें आपके सबसे ज़्यादा, अगर किसी का बुकलेट सीरीज या किसी के रोल नंबर में गलती है, उन्हें पता नहीं है कि रोल नंबर क्या है या गलत में, मतलब अगर आप इनमें गलत भरोगे तो ऑब्वियसली मशीन चेक ही नहीं करेगी, मशीन रिजेक्ट कर देगी आपके ओएमआर सीट को। तो बीपीएससी ने बोला है कि हम सभी तरीकों से चेक करेंगे। अब वो कैसे चेक कर रहे हैं चारों तरीके से, अब ये तो मुझे डिटेल में नहीं पता इसके अंदर की बात की वहाँ पे कैसे चेक करेंगे। मशीन तो वैसे देखा जाए तो किसी एक ही पॉइंट को चेक करती है, अब ये कैसे चेक करेंगे चारों को बारी बारी से, मुझे तो नहीं पता इसके बारे में, ठीक है। ये तो बीपीएससी के वहाँ पे जहाँ चेकिंग होता है वो लोग ही बता पाएंगे। तो या फिर रोल नंबर में कोई गलती है तो वो चारों तरीके से चेक करेंगे और जिसमें आपके सबसे ज़्यादा नंबर होंगे वही आपका रिजल्ट जारी किया जाएगा, ठीक है। तो ये थी सारी इन्फॉर्मेशन। और अगर किसी ने मतलब व्हाइटनर लगाया है या फिर किसी ने कटिंग की है या नाखून से रब किया है या फिर ब्लेड का यूज़ किया है तो वही सब प्रॉब्लम है। तो ये गलतियां अगर हुई हैं, अगर आपके ओएमआर सीट मशीन के द्वारा चेक नहीं होगी तो अब वो किस तरीके से चारों तरीके से चेक करने के लिए बोले हैं, आप कैसे चेक करेंगे, मशीन के थ्रू या मतलब ऑफ ऑफलाइन मतलब मोड से चेक करेंगे या कैसे चेक करेंगे मुझे ज़्यादा आइडिया नहीं है, लेकिन यही बोला गया है कि अगर चारों तरीके से जिससे सबसे ज़्यादा नंबर आएगा उस उसका रिजल्ट आपको उसी के अकॉर्डिंग जारी किया जाएगा, मतलब सबसे ज़्यादा मार्क्स जिस सीरीज़। और फिर किसी किसी का देखेंगे ढेर सारी प्रॉब्लम ये हुई थी, किसी को सीरीज ए मिला था, पहले टाइम ए मिला और दूसरे टाइम गलती टीचर की वजह से किसी को बी मिल गया, किसी को सी मिल गया, किसी को डी मिल गया, तो ये भी बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो गई है, ठीक है। तो इसके लिए देखिए बीपीएससी अब क्या करती है, उसी तरीके से चेक करेगी जिस तरीके से बोला है कि चारों तरीके से चेक करेंगे, जिस पे आपका सबसे ज़्यादा नंबर आएगा उसी पे वो लोग रिजल्ट निकालेंगे। अब इसमें क्या गलती होती है, क्या सही होगा, अब इसके बारे में तो कोई बता नहीं सकता, इसमें गलतियां भी होंगी। अब ये आपने गलती की है तो भुगतना तो पड़ेगा आपको। अब उसमें जैसे चारों तरीके से चेक करेंगे, अब आ, किस तरीके से चेक हो रहा है, आपका कितना मतलब नंबर किस तरीके से बैठ रहा है, ये तो अब उसमें एक्यूरेसी मतलब सही रहेगी, मतलब आपका आपका करेक्ट आ रहा है या नहीं आ रहा है, तो अब इसके बारे में तो हम मशीन के मतलब बात है वो, अब बीपीएससी इसके अंदर की बात जानता है, ठीक है। लेकिन ये बोला गया है कि सबसे ज़्यादा नंबर जिससे बैठेगा, तो ऑब्वियसली चारों तरीके से जो सबसे ज़्यादा नंबर आ रहा है तो आप सोचो कि आपके सबसे मैक्सिमम मार्क्स वही रहेंगे, ठीक है। ये दूसरा पॉइंट हो गया, ठीक है। पहला पॉइंट हो गया, दूसरा पॉइंट बता दिया कि अगर बीपीएससी ने बोला है कि अगर किसी का किसी में भी गलती, किसी पॉइंट में भी गलती अगर मशीन चेक नहीं कर रही है तो हम चारों तरीके से चेक करेंगे और जिसमें सबसे ज़्यादा नंबर आएंगे उस वो आपका रिजल्ट जारी किया जाएगा उसी के अकॉर्डिंग, ठीक है। दूसरा पॉइंट क्लियर हो गया। अब तीसरा पॉइंट ये आते हैं कि कुछ अभ्यर्थी इसका विरोध भी कर रहे हैं कि ये दोबारा से चेक ना किया जाए, ठीक है। हुआ क्या है, देखिए अभी जो रिजल्ट जारी हो, मतलब omr सीट जारी हुई है, omr सीट जारी हुई है, तो उसमें कुछ अभ्यर्थियों की सीट ऐसी आ रही है जिसने पूरे सीट में से सिर्फ 10 क्वेश्चन किए हैं। कितने क्वेश्चन? ओनली 10 क्वेश्चन अटेम्प्ट किए हैं और सारा चीज़ ब्लैंक है, खाली है। आप समझ सकते हैं इसका मतलब, अगर किसी की अगर मतलब जिसे बोलते हैं ना कि अगर किसी के अगर वहाँ पे पकड़ है या फिर आप किस तरीके से मैनेज किए हैं, तो 10 आप ऑप्शन भरे हैं, उसके अलावा सारा छोड़ दिए हैं, ठीक है। तो अब क्या होगा, omr सीट चेक हो रही है सबकी, तो बाद में भी भर भर दिया जा सकता है आंसर सबका, सही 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 आंसर भर के 10 सीट थे, 10 क्वेश्चन उन्होंने किया ही है बस, उसके बाद जो ऑप्शन बचे हैं उसको कलर करके भेज देंगे, मतलब स्कैन करके रिजल्ट निकाल देंगे। तो ये बहुत चालाकी वाले लोग हैं। अब बीपीएससी देखो इनको किस तरीके से ट्रीट करती है, उन्होंने क्यों 10 ही क्वेश्चन किए बताइए। अगर 10 ऐसी, अब मैंने देखा था न्यूज़ में, कई लोगों ने यूट्यूब पर भी डाला था कि उन्होंने पूरे omr सीट में केवल 10 क्वेश्चन मतलब अटेम्प्ट किए हैं। तो ये बहुत बड़ी बात है। मेन रीज़न यही है अभ्यर्थियों का कि अब जो बोल रहे हैं ना कि दोबारा मतलब किसी का सही ना किया जाए omr सीट, क्योंकि ऐसा माना जाता है कि omr सीट से छेड़खानी की जा सकती है।
लेकिन इसमें जानते हैं हर काम में एडवांटेज और डिसएडवांटेज है, तो इसमें किसी का भला होगा किसी का बुरा होगा। भला उनका होगा जो गलती हुई उनका सही हो जाएगा, लेकिन इसमें बुरा उनका होगा जो लोग गलत जगह से मतलब गलत तरीके से इंटर हो जाएंगे या मार्क्स बढ़वा सकते हैं, या फिर मतलब डिफरेंट टाइप की लोग लोगों को शक्का है ऐसी। मैं अपने तरीके से ये चीज़ें नहीं बोल रहा हूँ, लेकिन विद्यार्थियों की ये मांग है कि आ, मतलब कि जैसे अगर ऐसे omr सीट से छेड़खानी की जाएगी, वैसे आप देखेंगे तो एडमिट कार्ड में एडमिट कार्ड में ये साफ साफ बोला गया था कि किसी का अगर किसी भी एरिया में कुछ दिक्कत होगी तो उनका रिजल्ट जारी नहीं किया जाएगा। ये तो बीपीएससी की मानवता है, यानी कि विद्यार्थियों को लेकर काफ़ी सेंसिटिव है इस बार, तो एक बार के लिए चांस दे रही है कि मैं हम सबका रिजल्ट जारी करेंगे, ठीक है। तो I think मुझे लगता है कि मैंने सारी चीज़ें इसमें क्लियर कर दी है, अब किसी को डाउट नहीं होगा किसी चीज़ का। फिर भी अगर कोई डाउट रहता है तो आप कमेंट ज़रूर करिएगा, कमेंट में मैं आ, कोशिश करूंगा आपको सारे डाउट क्लियर करने की, ठीक है। और एक पॉइंट और बता दूं, अगर आप बीपीएससी जो पेपर होने वाला है सिक्स टू एट के लिए, यानी न्यू शिक्षक भर्ती के लिए, अगर आप सिक्स टू एट के लिए किसी भी सब्जेक्ट का सिलेबस देखना चाहते हैं या फिर प्रीवियस ईयर पेपर देखना चाहते हैं, या आप इस पर मतलब जो भी क्लासेस होंगी सिक्स टू एट के लिए सभी क्लासेस मतलब जैसे मैथ्स की हुई, साइंस की हुई, तो अगर इसका इसके बारे में इंफॉर्मेशन स्पेशली सिलेबस और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन जरूर चेक कर लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। और सीटेट के लिए भी जो भी सिलेबस है पेपर वन टू का वो भी आपका डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, और टेलीग्राम पे जाके पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं सिलेबस की, ठीक है। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन है। और एक चीज़ और बता दूं, ऐसे अभ्यर्थी जो मैथ्स मैथ्स साइंस से हैं सिक्स टू एट के लिए नई शिक्षक भर्ती में, उनको अगर N C R T N C E R T N C R T की सिक्स टू टेन के लिए बुक पढ़नी है तो उसका जल्द ही मैं एक लिंक देने वाला हूँ। उस पर मैं एक हिंदी मीडियम का है और एक इंग्लिश मीडियम का है। आप कमेंट जरूर करिएगा आपको किस चैनल का लिंक चाहिए, जिसमें मैं नाइन सिक्स टू लेके ट्वेल्थ तक का वैसे कराता हूँ, लेकिन आपको सिक्स टू टेन तक का ही पढ़ना है, तो ज़्यादातर अभी मैं नाइन टेंथ का ही कवर कर रहा हूँ, ठीक है। तो आप एक हिंदी मीडियम से है जो हिंदी में सारी एन सी ई आर टी कराई गई है सिक्स टू टेन के लिए, अभी हिंदी मीडियम वालों का स्टार्ट किया है कुछ दिन पहले हुआ है, लेकिन इंग्लिश मीडियम का बहुत पहले से स्टार्ट है सिक्स सिक्स टू टेंथ के लिए, तो अभी नाइन टेंथ का उनका भी सिलेबस कवर कर रहा हूँ। तो कोशिश करूँगा कि आपको जल्द से जल्द इसका लिंक दे दूँ। अगर आपको अभी इसी वीडियो में चाहिए तो आप कमेंट करिएगा, जिसका मैथ्स का और साइंस का, हिंदी मीडियम इंग्लिश मीडियम दोनों का लिंक दे दूंगा। आप उस चैनल पे जा करके वहाँ पे मैं ही कराता हूँ मैथ्स, ओनली मैथ्स साइंस का लगभग वीडियो उस पर चलता रहता है, ठीक है। इंग्लिश के लिए मैं ये बहुत पहले से चल रहा था, हिंदी के लिए अभी स्टार्ट किया है क्योंकि आ, मैंने जो पोस्ट करके पूछा था आप लोगों से कि आप लोगों को हिंदी में चाहिए या इंग्लिश में चाहिए, तो ज़्यादातर जो आंसर आए थे हिंदी मीडियम के लिए आए थे, तो इसलिए मैंने हिंदी के लिए अलग से चैनल बनाया जिसमें हिंदी मीडियम से ही एन सी ई आर टी कराऊंगा, ठीक है, मैथ्स की। और साइंस का भी थोड़ा सा पहले पहले मैथ्स का कवर करूंगा फिर साइंस, और इंग्लिश मीडियम में तो काफ़ी पहले से चल रहा है, आप वहां जाके देख सकते हैं। और थोड़ा सा मैं आपको एक दो दिन में लिंक देने वाला हूँ, लेकिन अभी अगर तुरंत लिंक चाहिए तो आप लोग कमेंट में ज़रूर करिएगा, मैं इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा या कमेंट में भी लिंक दे दूंगा, तो आप लोग वहां से उस चैनल पे जा सकते हैं। ठीक है, तो ये वीडियो कैसा लगा, वीडियो पसंद आया तो लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you for watching, have a nice day.